सियावर राम चंद्र जी की जैहो राम भक्त हनुमानी जी की जैहो तो आज की वीडियो हमारी बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि आज हम जानेंगे कुछ पावरफूल लेसेंस के बारे में जो की होने वाले हैं रामायर से जब हनुमान जी सीता जी की खोज में जाते हैं तो उस जर्णी में उन्हें क्या-क्या आप्स्टैकल्स आए और उनसे हमें क्या सीख मिलती हैं आज हम वो जानने वाले हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले आप भी मेरे साथ बोलिए तो अब हम शुरू करते हैं वहाँ से जब पूरी की पूरी वानर सेना सीता माता का पता लगाने के लिए निकली हुई थी तब जब सारी की सारी वानर सेना समुद्र के पास पहुँची तो अब सवाल ये था कि आखिर ये सो योजन का समुत्र पार करके कौन जाएगा सीता माता का पतर लगाने तो जो अंकर जी थे उन्होंने कहा कि मैं ये सो योजन पार करके जा तो सकता हूँ पर मैं वापस नहीं आ सकता और जो जामवान जी थे उन्होंने कहा कि पहले तो मैं जा सकता था पर अभी मैं बूढ़ा हो चुका हूँ इसलिए मैं नहीं जा सकता तब जामवान जी ने कहा कि ऐसे सिर्फ एक ही व्यक्ति है जो कि राम जी के परमभक्त है जो सीता माता का पता लगाने ये सो योजन का समुद्र पार करके जा सकते हैं और वो है हनुमान जी तब उन्होंने हनुमान जी को उनकी शक्तिया या दिलाना शुरू किया कि आप ही है वो जिन्होंने सूरे देव को निगलने के लिए इतनी उची छलांग लगा दी थी तो आपके लिए ये सो योजन का समुद्र पार कर जाना कौन सी बड़ी बात है तब उन्होंने उनकी महिमा का गान किया कि आप बहुत ही ब्लेस्ट है और आप यमराद से, इंद्र देव से, वरुर देव से, शीव जी से, ब्रह्मा जी से सबसे आपको विशेश आशिरवात प्राप्त है और आप स्वेम भी इतने शक्तिशाली है इसलिए राम जी का कार ये आप ही कर सकते हैं तब हनुमान जी को उनकी शक्तिय याद आए और उन्होंने कहा कि जी श्री राम जी की क्रपा से मैं उनका ये कारे जरूर सिद्ध करूंगा फिर हनुमान जी छलान लगाने के लिए समुद्र की किनारे पे गए अब इस इंसिडेंट से हमें ये चाहते हैं वो हमें हमारे अचीवमेंट से दिलाते हैं हमारी शक्तियों के एहसास दिलाते हैं जिससे कि हमारा आत्म विश्वास बढ़ता है इसके बाद जब हनुमान जी समुद्र पार करने के लिए समुद्र तट पर पहुचे तो वहां पे उन्होंने भगवान श्री रा करते हैं हम भगवान के बच्चे जब हम ऐसा हमारे मन में होता है तो हमारा और बढ़ जाता है तो इस तरह हनुमान जी श्री राम का नाम लेकि महेंद्र परवत से छलांग लगाते हैं लंका की और तो लंका जाते समय हनुमान जी के रास्ते में सबसे पहले आता है मैनाग परवत वो परवत पे सारी सुकस विदा होती है सारी लगशरी लेकि होती हैं तो वो परवत सरांगे आता है वो खोकुत को कहता है कि है हनुमान जी आप इस परवत पर कुछ विश्राम कर लीजे थोड़ा आप कुछ खा लीजे कुछ आराम कर लीजे पर हनुमान जी वहां विश्राम नहीं करते हैं क्योंकि वो दिन लास्टे होता है सीता माता का पता लगाने का इसलिए वो परवत को टच करके आगे अपनी जर्णिपे निकल जाते हैं, तो यहां पे हमें यह सीख मिलती है, कि अगर हम अपने गोल की तरफ बढ़े हैं, तो हमें बीच में अचों आराम मिरते हैं, उन में हमें इतना नहीं खो जाना है, कि हम अपना गोल ही भूल जाएं, पर हम होंगे तो हम लक्षिरीज को देखके वही रुख जाते हैं और अपने गोल को भूल जाते हैं इसलिए हमें हनुमान जी से ये सीखना चाहिए कि हमें लक्षिरीज में खो नहीं जाना है बस थोड़ा बहुत रेस्ट कर लिया हमने थोड़ी देख फिर हमें वापस अपनी जन्नी पे निकल जाना है फिर जब हनुमान जी थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो उन्हें एक और राक्षिसी मिलती है जिसका नाम होता है सुरसा सुरसा को ब्रह्मा जी का आशिरवाद होता है कि इस रास्ते से जो भी होके जाएगा उसे उसके मुख के अंदर से होके गुजरना होगा वो हनुमान जी को खाने के लिए अपना मुझ फैलाए खड़ी होती है तो हनुमान जी को क्योंकि लंका जल्दी पहुचना होता है इसलिए हनुमान जी कोशिश करते हैं कि उसके किनारे से निकल जाएं पर हनुमान जी अगर दाइं जाते हैं तो वो अपना मूँ दाइं और बढ़ा कर देती है और अगर वो बाइं और जाते हैं तो वो राक्षेसी अपना मूँ बाइं और बढ़ा कर देती है फिर हनुमान जी सोचते हैं कि मैं उपर से निकल जाता हूँ तो वो राक्षेसी अपना आकार बढ़ा लेते हैं तो इस तरह धीरे धीरे करके दोनों अपना आकार बढ़ाने लगते हैं फिर हनुमान जी अपने आकार को छोटा करके उस रक्षसी के मूँ के अंदर से होके आ जाते हैं और कहते हैं कि मैंने आपका जो ब्रह्मा जी का वर्दान था वो पूर् सफलता प्राप्त होगी तो यहां पर सुरसा रिप्रेजेट करती है competitive mentality जहां पर हम कहते हैं कि क्या मैं कम हूँ दूसरे कहता है क्या मैं कम हूँ यह कहता है क्या मैं कम हूँ पर ऐसी situation में इसका कोई अंत नहीं है इस competition का कोई अंत नहीं होता तो हमें क्या करना चाहिए? हमें विनम्र हो के ये कहना चाहिए, हमें जुप जाना चाहिए क्योंकि इस competition में खाली हमारा time ही waste होता है तो जब हम विनम्र हो जाते हैं, दूसरे के सामने, अपने competition के सामने कि जी आप जीत गए, तो ये होता है कि हम और सीख पाते हैं क्योंकि सीख वही पाता है जो इमान लेता है कि जी मैं आपसे कम हूँ पर जो कहता है कि मुझे सब आता है, मुझे सब पता है, वो कुछ नहीं सीख पाता इसलिए हमेशा हमें competitive mentality जहां पे हो, वहां पे हमें विनम्र रहना चाहिए और सीखते रहना चाहिए हमेशा अब हनुमान जी और आगे बढ़ते हैं, तो हनुमान जी सोचते हैं कि मैं नीचे उड़ता हूँ तो मुझे कोई नो कोई मिलता ही जा रहा है, पहले मैनात परवत मिल गया और फिर सुरसा मिल गया इसलिए उन्होंने सोचा कि मैं अपने उड़ने का लेवली बढ़ा देता हूँ तब हनुमान जी आकाश में बहुत उचे उड़ने लगे तो उचे उड़ते उड़ते वो एक जिके पर रुख जाते हैं तो वो यह देखते हैं कि मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ और जब हनुमान जी नीचे देखते हैं तो उन्हें दिखता है कि उनकी जो शैड़ो है वो बहुत ही बड़ी दिख रही है और उसे किसी ने पकड़ा हुआ है उस राक्षशी का नाम होता है सिमी का तो हनुमान जी मुठी बाद करके मुख नीचे की ओर करके बहुत तेजी से उस राक्षशी की तरफ बढ़ते हैं और अपना शरील शूश्म करके उसके अंदर जाके वो उसके हृदे को चूर कर देते हैं और उसका शरील फाडते हुए निकलते हैं तो आखिर हनुमान जी ऐसा क्यों करते हैं पहले उनके रास्ते में मेनाग परवत भी आया तो भी हनुमान जी ने कुछ ने किया वो उसको टेच करके निकल गे खाली और जो सुर्सा थी उसके साथ भी हनुमान जी ने कुछ ने कि उनको प्रणाम करके आगे निकल आए पर सिमिका के साथ ऐसा क्यों किया क्योंकि जो सिमिका है वो रिप्रेजेंट करती है एनिवी को जेलसी को ऐसा अक्सर होता है कि जब हम किसी को उचा उर्तवा देखते हैं सक्सेस्फूल देखते हैं तो हम उससे इर्शा करने लगते हैं और इर्शा की भगवान की सेवा में कोई जगा नहीं होती इसलिए हनुमान जी उसको फार करके बाहर निकलते हैं तो जो ये हनुमान जी की बड़ी सी शैडो को सिमी का पकड़ती है ये ये बताता है कि जो लोग इर्शालू होते हैं वो दूसरों के गुणों को नहीं देखते बलकि उनकी कमियों को बड़ा करके देखते हैं अब जब हनुमान जी थोड़ा और आके बढ़ते हैं तो वो लंका की गेट पर पहुँचते हैं जहां उन्हें मिलती है लंके नी, लंका की गेट कीपर तो वो वहां पे बहुती विशाल गृप से लालानाखे करके वहां पे खड़ी हुई होती है वो हनुमान जी को बोलती है कि हे वानर तुम कहां जा रहे हो इस लंका में लंकेश्वर रामण की इजाज़त के बिना और कोई नहीं जा सकता तो तुम कहां जा रहे हो तो हनुमान जी कहते है कि कृपया मुझे इसके अंदर जाने दे हनुमान जी उसको साथ युद्ध नहीं करते है पर वो नहीं मानती है तो वो हनुमान जी को हलका से ऐसे कर देती है तो हनुमान जी थोड़ा दूर जिड़क जाते है पर फिर हनुमान जी कहता है कि ये ऐसे नहीं मानने वाली है तो हनुमान जी अपने बाए हाथ से उसको एक घुसा मारते हैं जिससे कि वो पूरी हिल जाती है इसके बाद लंकिनी को अपना पिशला जनम याद आ जाता है जब वो सत्य लोक में ब्रह्मा जी की गेट की पर थी तो वहाँ पे उसको घमंड हो जाता है इसलिए ब्रह्मा जी उसको उससे भी ज़ाड़ा इगोस्टिक रामण के गेट की पर रख देते हैं फिर ब्रह्मा जी कहते हैं कि जब आपको आके हनुमान जी मारेंगे तब आप इस श्राप से मुक्त हो जाएंगी तो लंकिनी जो आपस्टेकल रिप्रेजेंट करती है वो है चैलेंजिंग तफेत यानि कि हमारे आस पास के कुछ लोग होते हैं जो हमारे पेत को चैलेंज क करते हैं किसी भी चीज़ को लेके तो जो लंकिनी थी उसका मानना यह था कि जो रावड है वो त्रीलोकेशवर है पर वहीं पर जो हनुमान जी थे उनका मानना था कि श्री राम त्रीलोकेशवर है इसलिए लंकिनी की तरह जब कोई हमारे फेत को चैलेंज करें तो हमें भी हनुमान जी की तरह उन्हें आंसर देना चाहिए अपने एक्शन से अपने लॉजिकल आंसर के साथ दूसरी बात जो लंकनी रिप्रेसेंट करती है वो है हमारा अटेश्मेट मटेरियल बॉड़ी और मटेरियल वर्ड की तरफ लंकनी का मानना था कि ये मेरी लंका है मैं तेलो केश्वर रामड की दासी हूँ पर ऐसा नहीं है इस जगत में जो कुछ भी है वो प्रभू श्री राम का है इसलिए उसे एक मार पढ़ने से उसको सब कुछ यादा जाता है इसलिए हनुमान जी की संगत में आके उसे ये पता चल जाता है कि हाँ प्रभू श्री राम का ही सब कुछ है वो ही इस जगत में सब कुछ है और तीसरी चीज हमें इस इंसिडेंट से ये सीखने को मिलती है कि जैसे लंकनी को एक घूसा पढ़ा तो कभी-कभी हमारे साथ भ कि वो सत्य लोग को बिलोंग करती है वैसे ही अगर हमें भी हमारे साथ भी कभी कुछ बुरा होता है और उसका रिजल्ट अच्छा होता है तो वो बुरा होना भी हमारे लिए हमारे लिए अच्छा है तो ये थे कुछ लेसे जो हमें हनुमान जी की जैर्णी से सीखने को मिल तिल देन बबाए टेक केर